हेलो दोस्तों, namkeen kitchen में आपका स्वागत है। आज हम बना रहे हैं हरे मटर के छोले। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि इसमें बिल्कुल भी गर्मा गर्म हम छोले निकाल रहे हैं और आपको भी खाने का इच्छा हो रहा है ना, हमें तो बिल्कुल से अच्छा लग रहा है कि मैं जल्दी से खा लूँ इसको। तो दोस्तों इसके लिए हम हरे मटर को ले ले रहे हैं। आप बाज़ार में हरे मटर को ले सकते हैं। तो यहाँ हमारे घर का हरा मटर था तो हमने एक के जी के लगभग यहाँ ले लिया है हरा मटर और इसको हम अच्छी तरीक़ा से छील लिए हैं। तो इसको हम बनाएँगे कुकर में, क्योंकि थोड़े से हार्ड आपको दिख रहा है तो हम इसको कुकर में ही बनाएँगे। अगर आपके बहुत ही मासूम से छोले मटर हो तो आप इसको कढ़ाई में बना सकते हैं। तो देखिए हमने सरसों ऑयल डाल दिया है, कम से कम 50 ग्राम हमने सरसों ऑयल डाला है और उसमें हम भर के जीरा डाल दिए हैं, थोड़ा हींग डाल दिए और दो तीन हरे मिर्चे को कट करके हम डाल दे रहे हैं। तो इसको हमें प्याज भी, एक बड़ा सा प्याज हमारा था तो उसको भी हम डाल दे रहे हैं, क्योंकि छोले बना रहे हैं हम तो प्याज तो इसमें पड़ेगा ही। और सूखे वाले जो बनते हैं तो उसमें तेज़पत्ते वगैरह के बनते हैं, छौंक लगाते हैं तो इसमें हम तेज़पत्ता वगैरह नहीं डालेंगे, क्योंकि हरा मटर है अपने आप में ही इतना ही स्वादिष्ट है कि लोग एक मुट्ठा तो कच्चा ही चबा जाते हैं। तो हमारे ये बनने के बाद कैसे स्वाद होंगे, आप तो बना के खाए ही होंगे, लेकिन मेरे तरीके से ज़रूर बनाइएगा और कुकर में ज़रूर बनाइएगा, क्योंकि कुकर में जो बिल्कुल गल जाते हैं। तो देखिए हम अब हरे मटर को छोड़ दे रहे हैं। हम प्याज को भी बहुत ज़्यादा हम इसको नहीं जलाए हैं, आधा ही हम इसको भुने हैं, पचास परसेंट हमने प्याज को भूना है और इसमें हम मटर को छोड़ दें। तो मटर को भूनने की कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन एक मिनट के लिए, दो मिनट के लिए हम इसको चला सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे मसाले। तो मसाले भी हमको बिल्कुल भी याद रखिए दोस्तों कि इसमें मसाला हमको ना के बराबर डालना है, नहीं तो इसके स्वाद जो है ख़राब हो जाएँगे और मसाले मसाले टाइप के लगने लगेंगे। थोड़ा सा हमने हल्दी पाउडर डाल दिया एक चौथाई चम्मच, एक चौथाई चम्मच में चिली पाउडर डाल दिया, थोड़ा सा हमने छोले मसाले को इस्तेमाल किया है आधे चम्मच। स्वादानुसार हमने नमक डाल दिया और हमने हींग को भी इस्तेमाल किया है, क्योंकि बिना हींग का इसको मत बनाइए, अगर आप खाएँगे तो आपको नुकसान नहीं करेंगे हींग अगर डाले रहेंगे तो, इसलिए हींग डालना बहुत ही ज़रूरी है और हींग से इसकी खुशबू भी अच्छे हो जा रहा है। तो देखिए हमने इसको एक मिनट चला दिया है। अब हम इसमें पानी को ऐड कर दे रहे हैं। अगर आपको सूखा खाना हो दोस्तों तो आप सूखा भी इसको रख सकते हैं। एक सीटी लगा के इसको सूखा रख लीजिए तो वो घुगनी टाइप का हो जाएगा, यानी मसाले वाली घुगनी। तो हमने ऊपर वीडियो में घुगनी का वीडियो डाला है, उसमें हमने आलू को भी ऐड किया है, लेकिन यहाँ हमने आलू को ऐड नहीं किया है, इसलिए कि हमको बनाना है छोले तो हम इसमें आलू को नहीं डाले हैं। देखिए एक सीटी होने वाली है दोस्तों, अब इसको निकाल के हम दिखला रहे हैं। तो ये देखिए एक सीटी हो गए हैं और इसके प्रेशर को निकाल के हम आपको दिखला रहे हैं। तो देखिए दोस्तों इसकी कलर कैसे बदल गई है ना, तो लग रहा है कि हमने हल्का सा मसाला डाला है और इसमें ज़्यादा मसाला डालेंगे तो बिल्कुल मसाले मसाले टाइप को हो जाएँगे और अच्छे नहीं लगेंगे। और टमाटर वगैरह इसमें हमको कुछ भी ऐड नहीं करना है। अमचूर पाउडर भी हमको नहीं डालना है इसमें, क्योंकि हरे मटर के हैं तो ये बिल्कुल सादे ढंग से हमको इसको बनाना है और सादे ढंग से आप बना के खाइए तो आप कहिए कि हाँ कितना ही स्वादिष्ट बनते हैं। तो देखिए हम निकाल रहे हैं गर्मा गर्म। अब बिल्कुल भी खाने के लिए बिल्कुल अच्छे लग रहा है कि लग रहा है कि हम कब खा लें। तो दोस्तों इस प्रकार से चलिए आप भी बनाइए और पूरे परिवार के साथ खाइए दोस्तों। तो यहाँ हम परोस के दिखला रहे हैं। तो देखिए इसकी ग्रेवी जो देख सकते हैं कि कितने गाढ़े हो गए हैं, क्योंकि जब भी आप बनाइए तो थोड़ा सा कलछी से आप चला दीजिए। तो कलछी से चला देंगे तो इसके ग्रेवी अच्छे हो जाएँगे। देखिए हैं आपके हमने मसाले को बहुत ज़्यादा ऐड इसमें नहीं किया है, बहुत हल्के से मसाले हमने डाले हैं, फिर भी इसके ग्रेवी जो है गाढ़े आपको दिख रहे हैं, क्योंकि कलछी से हम बार बार चला दिए हैं तो इसके ग्रेवी जो है गाढ़े हो गए हैं। देख रहे हैं आप, देखिए इसी प्रकार के ग्रेवी जो है इसमें पीने में बहुत अच्छे लगते हैं, इसमें टेस्टी। तो दोस्तों हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिए, कमेंट करना नहीं भूलिएगा, जिससे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार एवं धन्यवाद।